Welcome to my channel cook with shamiya. Simple लेकिन टेस्ट में रिच biryani आज हम बनाएंगे, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बर्तन में ऑयल ऐड कर देंगे। अगर आप चाहें तो एक टेबलस्पून घी भी डाल दें। फिर ऑयल गर्म हो जाने दें। फिर इसमें कुछ खड़े गर्म मसाले ऐड कर देंगे। अब इसमें डालेंगे प्याज और इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे। प्याज जब हल्की गोल्डन कलर में टर्न हो जाए तब इसमें टमाटर ऐड करें। प्याज को ज़्यादा डार्क ब्राउन ना करें। टमाटर ऐड करने पर इसमें नमक ऐड करके इसे ढक के पकाएं। टमाटर जल्द ही गल जाएंगे। अब इसमें ऐड करें जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसे भून लें। फिर इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड कर देंगे, जैसे हल्दी powder, black pepper powder, coriander powder, cumin powder, garam masala powder, red chilli powder, थोड़ा सा चाट मसाला। प्रपोर्शन आपके स्क्रीन पर आ रहे हैं, आप उसे नोट कर लें। इसी तरह से प्रपोर्शन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, आप उसे नोट कर लेना। फिर इन सब मसालों को अच्छी तरीके से भून लें और ढक के एक दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दें। अब जब एक से दो मिनट हो जाए तब इसमें हरी मिर्च ऐड करें, धनिया और पुदीना ऐड करें। इसी तरह से इसमें नमक ऐड करें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर इसमें नींबू का रस ऐड करें, दही ऐड करें और अगर आप चाहें तो इसमें रेड फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें chicken ऐड करके इसे अच्छे तरीके से भून लें। इसी तरह से पोटैटो को कट करके इसे भी डीप फ्राई कर लें और उसे भी ऐड कर दें। Biryani का टेस्ट इन्हांस करने के लिए इसमें ऐड करें फ्रेश क्रीम। ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन ऐड करने पर इसमें रिच टेस्ट आता है। अब इसे ढक के कुक होने दें पंद्रह मिनट के लिए, तब तक के चावल रेडी कर लें। पानी में हरी मिर्च, धनिया, पुदीना, खड़े गर्म मसाले, नींबू का रस, ऑयल, नमक वगैरह ऐड करें और पानी को उबाल लें। जब पानी उबल जाए तब उसमें चावल को ऐड करें। याद रहे, चावल को कुछ देर पहले पानी में भिगो के रखें एटलीस्ट ट्वेंटी मिनट्स के लिए। चावल को नाइन्टी परसेंट कुक कर ले। यहाँ पर chicken भी रेडी है। अब इसकी असेंबलिंग कर ले। असेंबलिंग करने से पहले एक चीज़ रेडी कर ले जिससे biryani में खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। एक बर्तन में कलर ऐड करें, उसमें केवड़ा एसेंस ऐड करें और उसमें रोज़ वाटर ऐड करें। अगर आपके पास केवड़ा एसेंस नहीं है तो उसकी जगह पर आप केवड़ा वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर केवड़ा एसेंस का इस्तेमाल किया है। तो जैसे भी आपके पास सहूलत है इस तरह से आप इस्तेमाल करें, लेकिन इसे ज़रूर डालें, इससे biryani में खुशबू बहुत ही अच्छी आती है।
अब इसकी असेंबलिंग कर लें। पहले चावल की एक लेयर लगा लें, फिर chicken ऐड करें इसकी ग्रेवी के साथ, फिर से चावल की एक लेयर लगा लें, फिर इस पर एसेंस का जो मिक्सचर है वो इस पर ऐड कर दें। इसी तरह से इस प्रोसेस को रिपीट करें, फिर से इस पर chicken की लेयर लगाएँ और फिर से इस पर चावल की लेयर लगाएँ और ऊपर से इस पर मिक्सचर को ऐड कर दें और साथ ही साथ इसमें एक टेबलस्पून घी भी ऐड करें और इसे बहुत ही अच्छे से कवर कर लें। पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर और दस मिनट के लिए वेरी लो फ्लेम पर रखकर इसे कुक करें। फिफ्टीन मिनट्स हो जाने के बाद इसे ओपन कर लें और इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स कर लें। बस अब ये simple, easy, tasty and yummy सी biryani बनके तैयार है। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you for watching my channel.